आज मैं भगवान की कृपा से दिल्ली के और देश के करोडों लोगों के आशिरवाद से आप लोगों के बीच में जेल से छूट के आया हूँ उन सब लोगों का मैं तहे दिल से शुक्रियादा करता हूँ, भगवान का शुक्रियादा करता हूँ मैं हमेशे कहता हूँ मैं जानता हूँ मेरे विपक्ष के साथ ही मुझे यहां देखके मनी से सो दिया के देखके दुखी तो हो रहे होंगे तो मैं हमेशे कहता हूँ मोदी जी बहुत ताकतवर है बहुत ताकतवर है और अथा पैसा है उनके पास अथाह रिसोर्सेज हैं पर मोधी भगवान नहीं है और भगवान तो है इस दुनिया में कोई तो शक्ति है कोई उसे भगवान कहता है कोई उसे अला कहता है कोई कुछ कहता है कोई कोई तो शक्ति है वो हमारे साथ है मैं माननी सुप्रीम कोट का शुक्रियादा करना चाहता हूँ आज हमारे देश के अंदर नहाई वेवस्था तो है अध्याच मोदे आज में मुख्यमंत्री जी के साथ सुबह एक रोड का इंस्पेक्शन करने गया था दिली इनिवस्थी में सडकें बहुत शांदार हुआ करती थी मेरे पास जेल से छूटने के बाद कुछ लोग आए उन्होंने बताया कि दिली इनिवस्थी की सडकें खराब हो गई हैं मैं आज रोड इंस्पेक्शन करने गया था और बहुत बुरा हाल था सडकों का तो मैंने मुख्यमंत्री जी को कहा कि इनको तुरंट ठीक करवाया जाए उन्होंने आदेश दिया है और मैं उमीद करता हूँ कि उस सडक को जल्द ठीक करवाया जाएगा हैं जी आप तो मालिक हैं साफ देश मैं तीन चार दिन पहले भाजपा के बड़े नेता से मिला मैंने उस से पूछा मैंने का मुझे गिरफतार करके क्या मिला आपको कुछ फायदा हुआ बोले आपके पीछे से हमने पूरी दिल्ली सरकार डिरेल कर दी हमने आपके पीछे से दिल्ली ठप कर दी बड़ा खुश हो रहा था मुझे बड़ा दुख हुआ सुनके आक्रोश भी हुआ और स्थब्ध रह गया मैं देश की राजधानी के दो करोड़ लोगों की जिन्दिगी खराब करके उनको खुशी हो रही है ऐसी कैसी पार्टी हो सकती है ऐसे कैसे नेता हो सकते है जो दिल्ली ठप करके दिल्ली के दो करोड़ लोगों की जिन्दिगी खराब करके परिशान करके और वो खुश हो रहे हैं क्या इतनी राज़नीती इस तर पे गिर सकती है कि वोट लेने के लिए उनका मकसद क्या उनका मकसद था कि हमारे को बर्धनाम करना आम आदमी पार्टी की सरकार को बर्धनाम करना ताकि उनको वोट मिल जाएं नॉमल वो देख चुके तीन चुनाव से लगातार तीन क्या यह तो 25-27 साल से 27 सानवे से बहार हैं तो 23-24 27 साल से वनवास है 27 साल से इनको दिल्ली की जनता वोट नहीं दे रही है अब ये दिल्ली की जनता को परेशान करके वोट लेना चाहते है अरे आपके पास तो केंदर सरकार है यार केंदर सरकार के पास अथा पैसा है केजरी वाल पांच सो महला क्लिनिक बनाता है आप पांच हजार महला क्लिनिक बनाओ ना दिल्ली में कौन में ना कर रहा है यह मनीज सिसोदिया ने 700 स्कूल बनाए आप 7000 स्कूल बनाओ ना दिल्ली में कोई हमको पूछेगा ही ने आज 500 500 मोहला क्लिनिक अगर मैंने बनाए आप उन 500 मोहला क्लिनिक की दवाईयां बंद करके केजरिवाल को बदनान करके वोट लेना चाहते हो यह गलत बात है यह जनता भी देख रही है सब साफ हो जाता है जनता के सामने आपको लगता है आप ही उश्यार हो जनता बड़ी स्यानी है जनता देखती है जनता चुप रहती है वोट वाले दिन जब बटन दबाने जाती है तब जनता अपना गुस्सा जाए एक मिनट बाद